Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग वर्ष 2021 के करंट अफेयर के सबसे हॉट टॉपिक इजरायल और फिलिस्तीन से जुड़े 30 से अधिक महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, हाल ही में इजरायल और फिलिस्तीन काफ़ी सुर्खियों में रहे हैं, तो निश्चित रूप से यहाँ से प्रश्न आपके आगामी जितने भी एग्जाम्स 2021 और 22 में होने वाले हैं उनमें देखने को मिलेंगे। इसीलिए वीडियो को ध्यानपूर्वक पूरा देखिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी इसी तरह का इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। फ्रेंड्स, ये इजरायल का फ्लैग है और ये फिलिस्तीन का फ्लैग है, ध्यानपूर्वक इनको एक बार देख लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, आज का सेशन का पहला क्वेश्चन देखिए, और फ्रेंड्स अगर इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में तो निश्चित रूप से इसी वीडियो से प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। इजरायल किस महाद्वीप में स्थित है? तो फ्रेंड्स इजरायल जो है यह एशिया महाद्वीप में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि आधुनिक इजरायल राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी? थोड़ा ध्यान से सुनिए। देखिए, उस समय फिलिस्तीन पर ब्रिटेन का शासन था। जब यहूदी और अरब निवासी जो थे, यानी कि कह सकते हैं कि जब यहूदी और मुस्लिमों के बीच काफ़ी टकराव उत्पन्न हो गया, तो उस समय ब्रिटेन जो था यह मामला नवनिर्मित संयुक्त राष्ट्र में लेकर के गया और संयुक्त राष्ट्र ने 29 नवंबर 1947 को, ध्यान रखिएगा 29 नवंबर, यहाँ मैं लिख भी देता हूँ, 29 नवंबर 1947 को फिलिस्तीन में स्वतंत्र यहूदी और अरब राज्यों की स्थापना करने के लिए एक विभाजन योजना प्रस्तुत की। इसका मतलब यह था कि फिलिस्तीन को दो राष्ट्र में बांटा जाएगा, ठीक है, एक जो होगा अरब राज्य बनेगा और दूसरा जो होगा स्वतंत्र यहूदी राज्य बनेगा। क्लियर, जिसको कि यहूदियों ने स्वीकार कर लिया, लेकिन जो अरबी लोग थे, जो अरब के निवासी थे, जो मुस्लिम थे, उन्होंने इसको स्वीकार नहीं किया। हालांकि भारत ने भी इसका विरोध किया। भारत के उस समय प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे और उस समय अल्बर्ट आइंस्टीन जो थे उन्होंने पत्र लेकर नेहरू जी से कहा था कि आप इसका विरोध मत कीजिए, ऑलरेडी यहूदियों ने पूरे विश्व में काफ़ी भेदभाव झेला है। तो नेहरू जी ने कहा था कि हमारा मतलब जो भी है, हम यहूदियों को प्रताड़ित नहीं करना चाहते हैं, ना ही इनके साथ हम भेदभाव करना चाहते हैं, लेकिन जो अरब के लोग हैं उनको भी दरकिनार नहीं किया जा सकता है। क्लियर? तो देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, तो जो यहूदी लोग थे उन्होंने इस स्वीकार को मान लिया जो विभाजन योजना था यूनाइटेड नेशन का, और 14 मई 1948 में यहूदियों ने अपने लिए एक स्वतंत्र राष्ट्र इजरायल की घोषणा की 14 मई 1948 को। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी 1948 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ ने इजरायल को एक राष्ट्र के रूप में कब मान्यता प्रदान किया? हालांकि इजरायल के जो यहूदी लोग थे उन्होंने इजरायल को एक स्वतंत्र राष्ट्र की घोषणा 14 मई 1948 को कर दिया, लेकिन इसको मान्यता अभी भी बहुत सारे देशों ने नहीं दिया था, यूनाइटेड नेशन भी नहीं दिया था। तो यूनाइटेड नेशन ने 11 मई उन्नीस सौ उनचास को मान्यता प्रदान किया, 11 मई उन्नीस सौ उनचास को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत ने इजरायल को एक राष्ट्र के रूप में कब मान्यता प्रदान की? भारत कब इसको मान्यता दिया एक राष्ट्र के रूप में? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? राइट आंसर इसका हो जाएगा 1950 में। ऑप्शन नंबर बी 1950 करेक्ट आंसर हो जाएगा। हालांकि भारत और इजरायल के बीच कोई भी संबंध स्थापित नहीं हुए। उन्नीस सौ बानवे में भारत और इजरायल के बीच कूटनीति संबंध स्थापित हुए, ठीक है। और अब जो स्थिति बनी हुई है यह संबंध जो है चरम पर है अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि इजरायल की राजधानी कहाँ है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इजरायल की राजधानी जो है 1980 में इजरायल ने अपनी राजधानी यरूशलेम को घोषित किया था। Option number A right answer हो जाएगा। और 2017 में 2017 में अमेरिका ने, और उस समय राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप थे, उन्होंने यरूशलेम को इजरायल की आधिकारिक राजधानी माना भी। क्लियर। हालांकि भारत यरूशलेम को राजधानी नहीं मानता है इजरायल की। क्लियर, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि इजरायल की मुद्रा क्या है। फ्रेंड्स इजरायल की जो मुद्रा है वो आपको बताना है क्या है। तो इजरायल की मुद्रा है new shekel. Option number C right answer हो जाएगा। निश्चित रूप से इसी वीडियो से प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपका एक से दो नंबर कवर हो जाएगा। देखिए इजरायल की संसद का क्या नाम है फ्रेंड्स? इजरायल की संसद का जो नाम है उसका नाम है Knesset. Option number B right answer हो जाएगा, नेसेट नाम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि इजरायल की गुप्तचर एजेंसी का नाम क्या है। जो इजरायल की इंटेलिजेंस एजेंसी है उसका नाम क्या है? जैसे भारत में सीबीआई है, एनआईए है, आईबी है, ठीक है, उसी प्रकार जो इजरायल की गुप्तचर एजेंसी है, इंटेलिजेंस एजेंसी है, उसका नाम है Mossad. Option number D right answer हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, काफ़ी खतरनाक ये इंटेलिजेंस एजेंसी मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि इजरायल का राष्ट्रीय खेल क्या है। फ्रेंड्स वीडियो को अगर आपने अब तक नहीं लाइक किया तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिए और सेशन जब खत्म होगा तो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। देखिए इजरायल का राष्ट्रीय खेल फुटबॉल है। Option number C right answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इजरायल का राष्ट्रीय पशु क्या है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इजरायल का राष्ट्रीय पशु, इजरायल का राष्ट्रीय पक्षी, ध्यान रखिएगा। इजरायल का राष्ट्रीय पशु जो है वो बारहसिंगा है, यह एक प्रकार का हिरन होता है। और राष्ट्रीय पक्षी जो है वो हुपू है। यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन नंबर सी में हुपू लिखा हुआ है। हुपू जो है यह राष्ट्रीय पक्षी है, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय पशु बारहसिंगा, राष्ट्रीय पक्षी पूछा जाए तो हुपू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि इसराइल के राष्ट्रध्वज के मध्य में कौन सी आकृति बनी हुई है। तो फ्रेंड्स ये रहा इसराइल का फ्लैग, यहाँ पर आप देखिए कौन सी आकृति बीच में बनी हुई है, तो ये षटकोण बना हुआ है, ठीक है। Option number C right answer हो जाएगा। स्टार नहीं है, ये षटकोण है। देखिए यहाँ मैं बनाकर भी आपको दिखा दे रहा हूँ, ये षटकोण बना हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि इजराइल की सीमा कितने देशों से लगती है। तो देखिए फ्रेंड्स इजराइल की जो सीमा है उत्तर में लेबनान, पूर्व में सीरिया और जॉर्डन तथा दक्षिण पश्चिम में मिस्र के साथ लगती है। तो लेबनान, सीरिया और जॉर्डन और मिस्र, तो चार देशों के साथ लगती है, ठीक है। यहाँ मैं लिख भी देता हूँ लेबनान, ठीक है, आप इसको नोट डाउन कर दीजिए। उसके बाद सीरिया, जॉर्डन और मिस्र। ठीक है फ्रेंड्स, इजिप्ट जिसको कहते हैं, इन चार देशों के साथ लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा देश इजराइल से सीमा साझा नहीं करता है। तो अभी मैंने बताया कि उत्तर में लेबनान, पूर्व में सीरिया और जॉर्डन तथा दक्षिण पश्चिम में मिस्र है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सऊदी अरब जो है यह सीमा साझा नहीं करता है इजराइल के साथ। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए कि इजराइल में सबसे ज़्यादा किस धर्म के लोग निवास करते हैं। तो देखिए यह जो देश ही बना था यहूदियों के लेकर के, और इजराइल ऐसा देश है जो दुनिया में कहीं भी जो यहूदी हैं उनको अपना नागरिक मानता है। तो right answer option number C हो जाएगा यहूदी। क्लियर, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि इजराइल के दक्षिणी भाग में कौन सा मरुस्थल है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दक्षिणी भाग में कौन सा मरुस्थल है? नेजेव मरुस्थल है। Option number B right answer इसका हो जाएगा, नेजेव मरुस्थल है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम अरब इजराइल युद्ध की शुरुआत कब हुई थी? तो देखिए फ्रेंड्स, जब इजराइल ने 1948 में अपने को एक राष्ट्र घोषित किया, उस समय जितने भी अरब कंट्री थे उन्होंने इसका विरोध किया और इस पर जो है आक्रमण किया। किन किन देशों ने आक्रमण किया? तो इस पर उस समय सीरिया, लीबिया, ईरान, यमन ने आक्रमण किया और यह जो है 1948 में शुरू हुआ और इसी को प्रथम अरब इजराइल युद्ध कहा जाता है। Right answer option number A हो जाएगा। और उसके बाद 1956 में जब स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण किया, किसने स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण किया? मिस्र ने। मिस्र ने जब स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण किया तो उस समय ईरान ने, इजराइल ने जो मिस्र पर है चढ़ाई किया और उसको दूसरा अरब इजराइल युद्ध कहा जाता है। दूसरा पूछा जाए तो 1956 में इसको की कह सकते हैं सिनाई वार कहा जाता है। सिना, यहाँ मैं लिख देता हूँ सिनाई वार कहा जाता है, ठीक है, सिनाई वार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन हमारा कि तीसरे अरब इजराइल युद्ध की शुरुआत कब हुई? तीसरे अरब इजराइल युद्ध की शुरुआत कब हुई? तो तीसरा अरब इजराइल युद्ध जो है यह उन्नीस सौ सड़सठ में 5 से 10 जून तक चला था। कितने दिनों तक? तो फ्रेंड्स ये चला था, बताइए कितने दिनों तक? ये 6 दिनों तक चला था, ठीक है। और इसको 6 डे वार कहा जाता है, 6 डे वार यानी कि 6 दिनों की लड़ाई, 6 डे वार। और इसमें कौन कौन से देश शामिल थे? एक तरफ जो था इजराइल था, दूसरी तरफ मिस्र, सीरिया, जॉर्डन, ईरान और ईरान और लेबनान थे, ठीक है। इराक था, ईरान नहीं, इराक और लेबनान था। एक बार मैं और रिपीट कर देता हूँ। देखिए उस समय मिस्र एक तरफ थे, सीरिया, जॉर्डन, इराक और लेबनान थे और दूसरी तरफ ये इजराइल था। क्लियर, ये तीसरा युद्ध था और इसको 6 डे वार के नाम से जाना जाता है, उन्नीस सौ सड़सठ करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि मृत सागर स्थित है। तो देखिए फ्रेंड्स, मृत सागर यानी कि डेड सी, डेड सी जो है यह इजराइल और जॉर्डन की सीमा पर स्थित है, तो इजराइल में भी है और जॉर्डन में भी है, तो right answer option number D हो जाएगा, ए और बी दोनों। उसके बाद देखिए कि जॉर्डन नदी किन किन देशों से होकर के बहती है, तो जॉर्डन नदी जो है यह गिरती कहाँ पर है जाकर के, यह गिर जाती है मृत सागर में, यानी कि डेड सी में, ठीक है। और यह जो है जॉर्डन, इजराइल और सीरिया से होकर के बहती है, तो उपरोक्त सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, all of these. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि इजराइल की यात्रा करने वाले भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो देखिए अभी मैंने बताया कि उन्नीस सौ बानवे में भारत और इजराइल के बीच कूटनीति संबंध स्थापित हुए और अब की स्थिति जो बनी हुई है वो यह जो संबंध है अपने चरम पर है। और भारत के भारत के जो पहले राष्ट्रपति थे जिन्होंने इजराइल की यात्रा की वे थे Pranab Mukherjee ji. Option number D right answer हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। और ये कब गए थे? तो ये 2015 में गए थे, ठीक है फ्रेंड्स, 2015 में ये गए थे इजराइल की यात्रा पर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि इजराइल की यात्रा करने वाले प्रथम भारतीय प्रधानमंत्री कौन थे? तो प्रथम भारतीय प्रधानमंत्री जो थे ये थे Narendra Modi. Option number C right answer हो जाएगा। 2017 में इन्होंने इजराइल की यात्रा की थी और ये इजराइल की यात्रा पर जाने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री बने थे। उसके बाद देखिए 22 नंबर क्वेश्चन कि भारत की यात्रा पर आने वाले इजराइल के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो भारत की यात्रा पर आने वाले इजराइल के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे वे थे, बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, एरियल शेरोन। एरियल शेरोन जो थे इन्होंने 2003 में भारत की यात्रा की। और आप ज़रा कमेंट करके बताइए कि 2003 में भारत के प्रधानमंत्री कौन थे। क्लियर है, बेंजामिन नेतन्याहू वर्तमान में है इजराइल के प्रधानमंत्री। उसके बाद अगर बात करें डेविड बेन गुरियन, ये जो है इजराइल के संस्थापक और इजराइल के प्रथम प्रधानमंत्री थे, ठीक है, नाम याद रखिएगा, इजराइल के प्रथम प्रधानमंत्री डेविड बेन गुरियन। और इजराइल के प्रथम प्रधानमंत्री जिन्होंने भारत की यात्रा की उनका नाम था एरियल शेरोन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान में इजराइल के राष्ट्रपति कौन है? तो वर्तमान में इजराइल के राष्ट्रपति हैं Reuven Rivlin. Option number A right answer इसका हो जाएगा। 24 नंबर देखिए कि वर्तमान में इजराइल के प्रधानमंत्री तो बेंजामिन नेतन्याहू हैं, option number B right answer हो जाएगा। और इनका रिकॉर्ड है सबसे ज़्यादा दिन तक इन्होंने प्रधानमंत्री पद पर जो है बना बने हैं अभी तक इजराइल में। तो अगर पूछा जाए कि सबसे लंबा कार्यकाल किसका रहा है इजराइल के प्रधानमंत्री के तौर पर, तो याद रखिए कि बेंजामिन नेतन्याहू का। फिलिस्तीन किस महाद्वीप में स्थित है? फ्रेंड्स अब हम दो चार पांच क्वेश्चन जो है फिलिस्तीन से संबंधित जान लेते हैं। देखिए फिलिस्तीन को देश के रूप में मान्यता जो है बहुत सारे देशों ने नहीं दिया है, केवल 136 देश ने जो है इसको मान्यता प्रदान की है। भारत ने भी किया है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और भारत जो है क्वाड का सदस्य, आपको पता है क्वाड में कौन कौन से देश शामिल हैं। क्वाड में भारत है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है और अमेरिका है। तो क्वाड का एकमात्र भारत सदस्य है, मतलब एकमात्र सदस्य देश भारत है जो कि फिलिस्तीन को एक राष्ट्र का मान्यता दिया हुआ है, ठीक है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्वाड के सदस्यों में से किसने फिलिस्तीन को मान्यता प्राप्त की है एक देश के तौर पर? तो याद रखेंगे भारत। तो फिलिस्तीन भी एशिया महाद्वीप में स्थित है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिलिस्तीन राज्य की स्वतंत्रता की घोषणा कब की गई? तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी स्वतंत्रता की जो घोषणा है यह फिलिस्तीन लिबरेशन संगठन ने 15 नवंबर 1988 को, ठीक है, अल्जीरिया, यहाँ मैं लिख देता हूँ अल्जीरिया, याद रखिएगा, अल्जीरिया के नेशनल असेंबली की परिषद में फिलिस्तीन राज्य की स्वतंत्रता की घोषणा की। Right answer option number B 1988 हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिए, फिलिस्तीन को एक देश के रूप में भारत ने कब मान्यता दी थी? तो भारत ने 1988 में दिया था। Option number C right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए फिलिस्तीन की राजधानी कहाँ है? तो देखिए फ्रेंड्स, फिलिस्तीन की राजधानी जो है रामाल्ला है। Option number A right answer है। हालांकि पूर्वी यरूशलेम को भी इसने राजधानी घोषित किया हुआ है, लेकिन मान्यता नहीं है, ये रामाल्ला जो है इसकी राजधानी है। क्लियर, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि वर्तमान में फिलिस्तीन के राष्ट्रपति कौन है? वर्तमान में फिलिस्तीन के राष्ट्रपति हैं Mahmoud Abbas. Option number B right answer हो जाएगा। सीरिया के राष्ट्रपति हैं Bashar al Assad. Abdel Fattah al Sisi जो हैं ये कहाँ के राष्ट्रपति हैं? तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ये जो हैं मिस्र के राष्ट्रपति हैं। क्लियर। और अब्दुल्ला द्वितीय जो हैं यह जो जॉर्डन है वहाँ के ये राजा हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तीस नंबर। तीस नंबर क्वेश्चन आपको याद भी होगा कि 2018 में फिलिस्तीन के सर्वोच्च सम्मान Grand Collar of the State of Palestine से किसे सम्मानित किया गया था? तो 2018 में नरेंद्र मोदी जी फिलिस्तीन की यात्रा पर गए थे और फिलिस्तीन की यात्रा करने वाले ये भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। इसराइल की भी यात्रा करने वाले भारत के प्रथम प्रधानमंत्री और फिलिस्तीन की भी यात्रा करने वाले यह भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। तो उसी समय फिलिस्तीन ने अपने सर्वोच्च सम्मान Grand Collar of the State of Palestine से इनको सम्मानित किया था। Right answer option number C हो जाएगा नरेंद्र मोदी जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि फिलिस्तीन निम्न समूह का सदस्य है। तो फिलिस्तीन जो है यह इस्लामिक सहयोग संगठन जी सेवेंटी सेवन अरब लीग, इनका तीनों का सदस्य है। Option number D right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए इसराइल की आधिकारिक भाषा। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर आप अभी कमेंट करके बता दीजिए। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी इसी तरह का इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.